Hello and welcome back to my new video. तो मेरे वीडियो में आप सबका स्वागत है। तो आज के बेस आज के इस वीडियो में आपके सामने पेश है TVS Apache RTR 160 2V BT। तो इस बाइक का मैं आपको पूरा रिव्यू दूंगा ए टू जेड। तो मेरे वीडियो में बने रहना और मेरे चैनल पर फर्स्ट बार विजिट किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। वेरिएंट की बात करें तो तीन वेरिएंट में आता है, सिंगल डिस्क और रॉयल डिस्क और royal disc four B T disc के साथ तीन वेरिएंट में ये बी टी वाला है मॉडल। तो स्क्रीन की बात कर लेते हैं, यहाँ पर आपको पूरा डिजिटल मिल जाएगा। यहाँ पर आपको आपको यहाँ पर ब्लूटूथ कनेक्ट करने का भी मिल जाता है और आपको miss call calling, SMS calling alert भी मिल जाता है और साइड स्टैंड वगैरह सारा कुछ फ्यूल वगैरह सब मिल जाता है, न्यूट्रल वगैरह सब मिल जाता है, न्यूट्रल गियर पोजीशन इंडिकेटर सारा कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। और ये सारा कुछ आप मोबाइल में से भी देख देख सकते हो। और यहाँ पर आपको मोड चेंज करेंगे तो तीन मोड आते हैं उसके अंदर और आप यहाँ पर देख सकते हो कि जीरो से सिक्सटीन तक स्पीड कितने देर में यहाँ पर पहुँचे वो भी देख सकते हो चेंज करके सारा कुछ। तो सामने की बात कर ले तो लाइट की बात कर ले तो ऑल एलईडी लाइट देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर पूरा सेटअप मिल जाएगा। देखो रिफ्लेक्टर भी उसके अंदर ही नीचे साइड दिया गया है। इंडिकेटर भी नया देखने को मिलता है, आरटीआर का देखने को मिलता है, वन सिक्सटी फोर में देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पर जो कि ब्लिंक करता हुआ नजर आए। फ्रंट में टेलीस्कोपिक आपको सस्पेंशन देखने को मिल जाता है।
फिनिश में।
मडगार्ड की बात कर ले तो ग्लॉस रेड फिनिश में दी गई है, जो कि फाइबर का यहाँ पर देखने में काफी सुंदर लग रहा है। सुपर मोटो का ब्रांडिंग यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। टू सेवेंटी एम एम का डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाएगा। टायर की बात कर लेते हैं, यहाँ पर रिमोरा का टू एस टायर देखा नाइन्टी बाई नाइन सेवेंटीन का। और अलॉय व्हील की बात कर ले तो प्रॉपर मैट ब्लैक फिनिश के साथ रेड का कॉम्बिनेशन दिया गया है, जो कि थोड़ा ग्रे ग्रीन ग्रीन जैसा है तो काफ़ी अच्छा दिया गया है। फ्यूल टैंक की बात करें तो यहाँ पर बारह लीटर की दी गई है, जो कि यहाँ पर आपको यहाँ पर रेड कॉम्बिनेशन का दिख रहा है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा। यूएस का लोगो देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर सफ़ेद का कॉम्बिनेशन दिया गया है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। आर टी एफ आई का यूज़ किया है, जो कि कार्बन फाइबर का देखने को लग रहा है। और माइलेज की बात करें तो ट्वेंटी फाइव से फोर्टी का तक आपको एवरेज देखने को मिल जाएगा इसमें।
और आपकी रोड की कंडीशन के हिसाब से चलाने पर भी निर्भर करता है। तो अब इंजन की बात कर लेते हैं तो one fifty nine point seven C C का आपको इंजन देखने को मिल single cylinder air cool B six fuel injector S O H belt engine दिया गया है, जो कि बहुत अच्छी बात। पहले से पावर बढ़ चुका है, पहले से बढ़ चुका है ज़्यादा पावर। सिक्सटीन पॉइंट ज़ीरो फोर का इसके अंदर पावर मिलता है। थर्टीन पॉइंट एटी फाइव का टॉर्क देखने को मिलता है इसके अंदर। स्पोर्ट मोड पे देखने को मिलता है। रेन और अदर की बात करें थर्टीन पॉइंट थर्टी टू का पावर देखने को मिलता है। ट्वेल्व पॉइंट सेवन का टॉर्क देखने को मिलता है। डबल सिंगल फ्रेम यहाँ पर यूज़ की गई है। और नीचे देखने को मिल जाएगा टीवीएस रेसिंग का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा नीचे साइड। वन एटी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है इस बाइक में। वेट की बात करें तो वन थर्टी सेवन का वेट देखने को मिल जाएगा सिंगल वेरिएंट का, और इसका है वन थर्टी एट के जी का वेट है। Seven ninety M M seat height उसकी, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। सीट की बात कर ले तो वो भी कम कंफर्टेबल मिलते हैं। यहाँ पर सिंगल दी गई है, यहाँ पर रेड स्किटिंग के साथ दी गई है। R T R one sixty का ब्रांडिंग का लोगो देखने को मिल जाएगा यहाँ पर रेड कलर के साथ, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। एम आई जी का शोकर देखने को मिलेगा, ट्विन हाइड्रोलिक शोकर, इसको आप एडजस्ट भी कर सकते हो जो कि ऑप्शन दिया गया। तो इस तरह से इसका आपको देखने को मिल जाएगा एग्जॉस्ट, जो कि आप लोग देख रहे हैं ब्लैक और सफ़ेद के कॉम्बिनेशन में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मैं आपको आवाज़ नहीं सुना दे सकता क्योंकि मेरे पास फोटो इतने ही, इसलिए आपको आवाज़ नहीं सुना सकता। टू हंड्रेड एम एम का पीतल डिस्क मिलता है, पीछे कोई सेंसर नहीं दिया गया है। यहाँ से अलॉय व्हील की बात कर ले तो ब्लैक मैट में, जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत देखने को लग रहे हैं। टायर प्रोफाइल की बात कर ले तो one twenty by seven seventy seven K S Remora का टायर है, जो कि ट्यूबलेस टायर है। यहाँ से आपका पीछे की टेल लाइट इस तरह से देखने को मिल लग जाएगी, जो कि काफ़ी खूबसूरत देखने को लग रही है नए डिजाइन के साथ। पीछे से कुछ इस तरह से लुक आएगा, जो कि नंबर प्लेट लगाने की जगह दिख जाएगी, रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर कुछ इस तरह से काफ़ी अच्छा पीछे से देखने को लग रहा है। साड़ी गार्ड यहाँ से देखने को मिल जाएगा और फुट रेस भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको चेन कवर कुछ नहीं मिलेगा, इसलिए आपको थोड़ा मेंटेन करके रखना पड़ेगा। और यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन भी, भी, भी दिया गया है, जो रीड कर सकते हो वीडियो को पॉज कर। फाइव स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिल जाएगा यहाँ पर। स्टैंड के साथ स्टैंड के साथ आपको सेंसर भी मिल जाएगा, ऑटोमेटिक इंजन कट का ऑटोमेटिक ऑफ वाला मिल जाएगा यहाँ पर आपको।
हैंडल बार की बात करें तो यहाँ पर क्लिक कॉन का हैंडल देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। और स्क्रीन के बारे में तो मैं पहले आपको बता दिया हूँ। तो बटन फ़ंक्शन के बारे में बात कर लेते हैं तो सबसे पहले डीपर के मिल जाएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि पास दूर का लाइट का देखने को मिल जाएगा और एक आई आई का लोगो लग रखा होगा, उसको ब्लूटूथ से कनेक्ट करेंगे तो उससे आप कंट्रोल कर सकते हो। और यहाँ पर इंडिकेटर का देखने को मिल जाएगा और एक हॉर्न का देखने को मिल जाएगा। तो आप लेफ़्ट साइड के बारे में बात कर लेते हैं तो सबसे पहले रेड कलर का इंजन ऑफ़ ऑन का देखने को मिल जाएगा और दूसरा वाला यहाँ पर देखने को मिल जाएगा मोड़ का और नीचे सेल्फ स्टार्ट का देखने को मिल जाता है। आपको मैं अच्छे से बताता पर मेरे पास वीडियो नहीं था, आपको पता होगा मैं। तो अभी ग्राफ हैंडल की बात कर लेते हैं तो यहाँ स्पीड में देखने को मिल जाता है, जो कि कट वाला है, जो कि काफ़ी अच्छा देखने को लग रहा है देखने में। तो ये थी अपाचे 160 सीसी की, जो कि आपको मैं पूरा रिव्यू दिया और कुछ छूट गया तो मैं माफ़ी चाहूँगा। और इसके बारे में आपको प्राइस बता देता हूँ तो हाँ, एक सौ सौ में एक लाख पच्चीस हज़ार के समथिंग पड़ेगी। थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है क्योंकि मेरे को भी अच्छे से नहीं पता है, तो मैं नेट से निकल के बता रहा हूँ। तो और मैं बताना चाहता कि ये स्पॉन्सर वीडियो नहीं, मैं तो मैं ही बना रहा हूँ, मैं अपने चैनल पर अपलोड करने के लिए। ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं, मैं तो मैं ही पता करके बता रहा हूँ, कल से थोड़ा बहुत पता करा और यूट्यूब से करके मैं ही बना रहा हूँ, कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते अगले वाले वीडियो में जल्दी ऐसे धमाकेदार नई बाइक या फिर दूसरे टॉपिक के साथ। तो जब तक ले जय हिंद।